नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने हेल्थ चैनल में। देखिए, आज जो मैं आपके लिए टॉपिक लेकर आया हूँ वो आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा, मतलब उसका ट्रीटमेंट कहीं नहीं मिलेगा। एक बहुत बड़ी समस्या का आपको मैं समस्या का ट्रीटमेंट के द्वारा, एक्यूप्रेशर के द्वारा समाधान बताऊंगा, जिसके लिए आज तक आप पंडितों के पास, तांत्रिकों के पास और ज्योतिषियों के पास भटक रहे हैं, लेकिन उसका कोई समाधान आपको नहीं मिल रहा है। जी हाँ, मैं बात करूंगा घर के भूले हुए व्यक्ति को सही दिशा में लाना, यानी कि घर का कोई व्यक्ति, बच्चा या बड़ा, galat disha me ja raha hai, galat डायरेक्शन में जा रहा है, भूल मतलब उसको समझ में नहीं आ रहा है क्या करें, या बिगड़ गया है जिसको बोलते हैं नशा करने लगा, या कुछ गलत आदतें लग गई है, गलत संगत में चला गया है, उसको सही डायरेक्शन में कैसे लाएं वो मैं आपको बताने वाला हूं। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। देखिए, हम सब जानते हैं कि अगर किसी घर में ऐसा हो जाए कि उनका कोई बेटा हो, भाई हो या बच्चा हो, वो गलत डायरेक्शन में जाने लगे, galat disha me जाने लगे, जो कि सभ्य समाज के लिए उचित नहीं माना जाता है, वो चाहे वो नशा हो या कोई भी चीज़ हो, उस तरफ जाने लगता है तो घर में बहुत बुरा हाल होता हो जाता है, घर वालों का बुरा हाल हो जाता है, बेटा जाता है तो माँ बाप का बुरा हाल हो जाता है, पति जाता है तो पत्नी का, बच्चों का बुरा हाल हो जाता है, और वो बहुत उनकी जीवन जो भुगत रहा है, जो गया है गलत डायरेक्शन में, वो तो अपने मज़े में, पर उसके पीछे वाले लोग बहुत परेशान होते हैं। तो उनके लिए आज मैं समाधान लेकर आया हूँ। अगर आपका बच्चा आपका कहना नहीं मानता और आप कहना नहीं मानता की बात है वहाँ पर जब वो गलत डायरेक्शन में जा रहा है, अगर वो गलत डायरेक्शन में है या उसका मन बहुत बढ़ गया है, तो आप उसको कैसे कंट्रोल करें, वो भी एक्यूप्रेशर द्वारा बिना किसी दवा के, बिना किसी तंत्र मंत्र के आप उसको ठीक कर सकते हैं। ऐसा ट्रीटमेंट मैं आपको बताने वाला हूँ। आपको कहीं पर भी ये ट्रीटमेंट नहीं मिलेगा। तो इस वीडियो को वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, अगर आधा देखेंगे तो शायद कोई बात आपकी समझ में नहीं आएगी। कहते थे कि शाम का भूला, सुबह का भूला शाम को घर आ जाए, तो हम आज कभी का भी भूला हो उसको घर पे बुला लेंगे, उसको मतलब सीधी राह पे ले आएंगे। तो उसके लिए बहुत ही बढ़िया पॉइंट है एक्यूप्रेशर में। देखिए, आदमी गलत डायरेक्शन में जब जाता है, galat disha me जब जाने लगता है, तो उसके लिए क्या है, उसके लिए देखिए हमारे पास एक्यूप्रेशर में मन और डायरेक्शन है। इसमें आदमी का क्या, एक तो मन भटक जाता है जब वो गलत दिशा में जाता है, या फिर गलत दिशा में जाता है, या उसकी संगत गलत हो जाती है, उसकी डायरेक्शन गलत हो जाती है, मन और दिशा दोनों ही गलत हो जाते, तब वो इसमें जाता है। और आयुर्वेद में इसके लिए बहुत बढ़िया है, एक मन और डायरेक्शन दोनों ही हमारे आयुर्वेद में एलिमेंट है। एक मन एलिमेंट है और दस एलिमेंट होते हैं, उसमें दो एलिमेंट ये है, एक मन है, एक दिशा है। तो उस पर ट्रीटमेंट करके आपको मन और दिशा उसकी सुधार देंगे तो वो आपका जो भी होगा वो सही दिशा में आ जाएगा, यानी कि भूला व्यक्ति वापस आ जाएगा। इसके अलावा मैं आपको एक चाइनीज़ एक्यूप्रेशर का भी साथ साथ एक पॉइंट बताऊंगा जिससे भूला व्यक्ति घर आ सकता है, वापस आ सकता है। तो देखिए, उसके और साथ साथ ये भी बताऊंगा कि आप लोग जानते हैं कि जो galat disha me ja raha hai उसको आप ट्रीटमेंट करने बोलेंगे तो वो करेगा नहीं। उसके लिए भी मैं बताऊंगा, अगर एक तो आप उसको कन्विंस कीजिए कि, कि वो कर ले। फिर भी बहुत सारे लोग, ज़्यादातर मुझे लगता है कि सेवेंटी एट्टी परसेंट से ज़्यादा लोग नहीं राज़ी हो गए आपका ट्रीटमेंट करवाने का। आप उनको किसी तरीके से कुछ बोल के कि आपके पेट दर्द हो रहा है, आपके पिंपल्स आ गए, कुछ भी बोल के आप उनको करने को बोलिएगा, प्रेशर करने को बोलिए, नहीं भी बोलते तो कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा, बस आपको करना है। देखिए क्या है, हमारे आयुर्वेद में जो है अगर दिशा भटक गई है तो दिशा के लिए हमारी मिडिल फिंगर होती है, left middle finger, finger number seven. आपकी मतलब कि बीच की उंगली जो है ये दिशा की उंगली है, ये डायरेक्शन की उंगली है। जब आपकी किसी की डायरेक्शन बिगड़ गई तो आपको इसको प्रेशर देना है, इस तरह से चारों तरफ से प्रेशर देना है, इस तरह से देखिए ये प्रेशर देना है। ये आपकी उंगली है दिशा की, डायरेक्शन की, यानी कि गलत दिशा है तो इस तरह से। और अगर आप लोग जानते हैं समझ के कि उसकी दिशा ज़्यादा हो गई है, बढ़ गई है, यानी कि उसका जहाँ पे वो जा रहा था सही जगह में जा, जा रहा था, अच्छा खासा काम कर रहा था, अचानक से उसकी दिशा बिगड़ गई, तो इसके मतलब कि उसकी दिशा ज़्यादा हो गई है। जैसे हम गाड़ी को तेज़ स्पीड पे चलाते हैं तो वो ट्रैक से भटक के इधर हो जाती है कभी-कभी हमारे उससे, अगर तेज़ चलाते हैं तो उसमें, तो इसलिए उसमें क्या करना है आपको, फिर ये उंगली को ऊपर से नीचे की तरफ उसको मसाज करना है, इस तरह से ऊपर से नीचे की तरफ करना है। और अगर लगता है कि वो पहले से सुस्त था, उसकी ऐसे ही है, आलसी था, उसकी वजह से वो काम चोर था या फ्रस्ट्रेशन में है कि उस, उसका ऐसा है, दिशा कम थी, मतलब उसको कुछ मालूम ही नहीं था कि किस उसमें जाना, असमंजस में था, ऐसा कुछ है, तो आपको उसको नीचे से ऊपर की तरफ लाना है। और अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा कि आपको क्या करना है, सीडेट करना है, टोन करना है दिशा को, तो आपको सिर्फ ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर इस तरह से करते रहना है। इस फिंगर को पाँच से सात मिनट करना है कम से कम। अगर वो करने को राज़ी हो जाए तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा, जितना ज़्यादा आप करेंगे, half an hour one hour तक भी करते रहेंगे तो अच्छा है। इसके अलावा आगे के एडवांस भी बताऊंगा, लेकिन इसके बाद आपको क्या करना है, दिशा आप ठीक कर रहे हैं पर उसके साथ मन भी ठीक होना चाहिए। तो उसके मन के लिए हमारे पास है मन की फिंगर नंबर आठ, यानी कि राइट मिडिल फिंगर, इस पर भी आपको ट्रीटमेंट देना है। इस तरह से देखिए, ये देखिए, इसमें भी आपको टोन अगर पूरा ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर करना, अगर आप समझते कि उसका, उसका मन ज़्यादा हो गया है, जैसे मन बड़ू बोलते हैं, वो हो गया, तो आपको ऊपर से नीचे लाना है। और मन में उसका ऐसा है कि आलसी है, समझ में नहीं आ रहा क्या करना है, तो ऊपर से नीचे लेके जाना है। इसके बारे हाँ, इसके बारे में मैं एक डिटेल वीडियो आपको अलग से बना दूंगा, क्योंकि अभी बताऊंगा तो बहुत कंफ्यूजन भी हो जाएगा बहुत सारे लोग, और टाइम भी वेस्ट हो जाएगा, वीडियो भी बहुत लंबा हो जाएगा। तो इसके लिए मैं एक इजी वे यही बताया कि ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर करना है आपको। इसके अलावा क्या करना है आपको, यहाँ पे आपके देखिए ये जो नीचे का जॉइंट है, यहाँ पर अगर हो सके तो मेथी की पट्टी, जैसे मैं वीडियोस में बताता हूँ, यहाँ पे लगा देनी है कि यहाँ पे, क्योंकि उसके ब्रेन पर भी हमें साथ साथ एडवांस लेवल पे काम करना है, तो यहाँ पर नीचे के जॉइंट पर चारों तरफ मेथी की पट्टी बांध देनी है हमें यहाँ पर इस तरह। अगर पॉसिबल नहीं है तो आप सिर्फ प्रेशर ही दीजिएगा और सब जॉइंट्स पे थोड़ा ज़्यादा दीजिए, तीनों जॉइंट्स पर ही ज़्यादा दीजिएगा।
ये देखिए इस तरह से तीनों जॉइंट्स पर प्रेशर ज़्यादा दीजिए, पूरी उंगली पर ही देना है। इसके अलावा एक्स्ट्रा आपको एक एक मिनट सिर्फ जॉइंट्स पर प्रेशर देना है। इस तरह से देखिए ये अलग ट्रीटमेंट हो जाएगा, वो अलग था, पूरी फिंगर को आपने किया और इस पर जॉइंट पे किया, ये अलग ट्रीटमेंट। ब्रेन का एडवांस लेवल का भी ट्रीटमेंट थोड़ा एडवांस भी हो जाता है अगर आप सिर्फ ये जॉइंट्स पर प्रेशर देंगे तो। इस तरह से देखिए, इस तरह से आपको 20-20 सेकंड भी कम से कम एक पे प्रेशर दीजिए, कम से कम 20 मिनट, ज़्यादा की कोई वो नहीं है, जितना आपको टाइम मिले उतना प्रेशर दीजिएगा। मिडिल फिंगर के पीछे पड़ जाना है। अभी बात करते हैं, अगर एक पॉइंट और है चाइनीज़ वाला, अभी मत भागिएगा, एक चाइनीज़ वाला पॉइंट और है वो बताऊँ, बट उससे पहले मैं आपको बताऊं, अगर वो नहीं करेगा व्यक्ति तो आपको कैसे करना है, जब वो सोया होगा तब आपको उसके ये पॉइंट को प्रेशर दे देना है। जितना भी टाइम आपको मिलता है हल्के हाथों से दीजिए या हल्का तेज प्रेशर दीजिए कि वो जगह ना, जब उतना प्रेशर दीजिएगा और उसे मसाज करते रहिएगा सोए सोए पर भी, जितना ज़्यादा आप कर सकते हो, और उठने से पहले भी कर दीजिएगा अगर पॉसिबल है तो। इससे मामूली सा ये देखने में, लेकिन ये मन और दिशा को आपको सुधार देगा और साथ ही साथ मेडुला जैसे इसमें पार्ट भी है ब्रेन के, जो आपको सही डायरेक्शन पे लाएगा, और ब्रेन के एडवांस लेवल का ट्रीटमेंट भी आपके अंदर के पार्ट्स का हो जाता है जब हम जॉइंट्स पे करते हैं। तो इसको मामूली मत देख समझिएगा, ये देखने में मामूली है लेकिन असर बहुत करेगा। इसको आप करके देखिएगा, कुछ ही दिनों में आपको इसका रिजल्ट भी दिखने लगे। अभी बात करते हैं जो नेक्स्ट पॉइंट है हमारा चाइनीज़ का, वो है आपका देखिए एल यू वन। जो लोग एक्यूप्रेशर जानते हैं उनको मालूम होगा। ये देखिए आपकी ये इंडेक्स फिंगर में इस साइड में यहाँ पर है ये एल यू वन, ये देखिए यहाँ पर, यहाँ से आप हल्का सा इतना गैप छोड़ना, ये जॉइंट है, इससे थोड़ा ऊपर आए, ये देखिए ये पॉइंट है, ये आपका नीचे एल यू टू है और नीचे यहाँ एल यू वन, ये, ये पॉइंट है। यहाँ पर आपको प्रेशर देना है और अगर पॉसिबल है तो जगते में, नहीं तो सोने पर आपको एक मूंग पेपर टेप लेना है, ऐसा मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। और एक साबुत मूंग लिया हमने, पेपर पे चिपकाया और इस पॉइंट पे चिपका दिया हमने इस तरह से। अगर ये पॉसिबल दोनों हाथों में है ये पॉइंट, यहाँ पर भी देखिए मार्क करके दिखा देता हूँ, एल यू वन पॉइंट बोलते हैं, लंग्स वन पॉइंट बोलते हैं, ये ब्लैक मार्क किया हुआ है, ये आपका एल यू वन पॉइंट है। ये भूले हुए व्यक्ति को वापस लाता है, जो भूला भटका व्यक्ति है उसको वापस लाता है, जो अपने गलत डायरेक्शन में चला गया है, सही था तो उसको वापस लाएगा, भैया तुम ये काम करो, इस काम के लिए नहीं बने हो। और साथ ही साथ ये व्यक्ति की बुद्धि का भी विकास करता है कि उसको अपने आप को जानने का वक्त मिलता है। अगर आप ये पॉइंट को डेली प्रेशर देते हैं, ये इतना चमत्कारिक पॉइंट है। अगर आप इस पर नहीं कर पाते, सोया हुआ व्यक्ति आप टेप लगाना पॉसिबल नहीं, तो उसका ओरिजिनल पॉइंट आपका देखिए, आपकी जो मिड लाइन है यहाँ से छः अंगूठे की दूरी पर आपको इस तरह से छः अंगूठे की दूरी पर आना है और यहाँ से जो आपकी कॉलर बोन होती है यहाँ से एक अंगूठे की ये चौड़ाई पर नीचे आना है। तो ये यहाँ पर आपका ये लगभग ये एल यू टू पॉइंट है, दोनों तरफ है ये पॉइंट। ये देखिए यहाँ पर, यहाँ पर आपको उसको मसाज कर देना है जितना भी टाइम आप कर सकते हैं। इस तरह से क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज आपको मसाज करना है। यहाँ इस तरह से प्रेशर दे दीजिएगा दबाने के बहाने या सोए सोए व्यक्ति पर इस तरह से एक एक करके भी दे सकते हैं और दोनों एक साथ भी दे सकते हैं, नहीं तो दूसरे का देना है तो आप एक एक करके इस तरह से इस तरह से इस एरिए को करना है। ये भी बहुत अच्छा पॉइंट है भूले व्यक्ति को वापस लाने के लिए। तो जल्दी से अभी आप ये करिएगा और किसी ज़रूरतमंद व्यक्ति को ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए, जिसको आपको लगता है कि इसकी ज़रूरत है उनको शेयर कीजिए, शायद किसी का भला हो जाए। Thank you very much. Video अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा। Thank you. अपना और अपने चाहने वाले लोगों की हेल्थ का ख्याल रखिएगा। Bye bye. और अगर आप जानना चाहते हैं ऐसे ही ढेरों जानकारी है तो ही मेरी वीडियो देखते रहिएगा। अगर आप एक्यूप्रेशर थेरेपिस्ट है तो आपको मैं एक नई सोच के साथ ट्रीटमेंट बताऊंगा। ये आपको किसी किताबों में नहीं मिलेगा कि इसका भूले भटके व्यक्ति को सही डायरेक्शन कैसे दिखाना, ये कहीं किताबों में नहीं मिलेगा आपको। लेकिन मैं आपको एक नई सोच के साथ बताऊंगा कि आप हर समस्या का समाधान कैसे कर पाएंगे अपनी सोच के साथ, अपने दिमाग के साथ। Thank you very much.